नमस्कार दोस्तों, टीवी अभिनेत्री tunisha sharma की आत्महत्या मामले में एक के बाद एक नए खुलासे हो रहे हैं। महज 20 साल की उम्र में अभिनेत्री ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। तुनिशा की मौत पर कई अभिनेता और अभिनेत्रियों ने अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। अब अभिनेता Mukesh Khanna ने भी तुनिशा की मौत पर दुख जताते हुए अपनी प्रतिक्रिया दी। मुकेश ने इंडस्ट्री में लड़कियों के आत्महत्या करने पर भी सवाल उठाए। Mukesh Khanna ने एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वह तुनिशा की आत्महत्या पर बात करते हुए दिखाई दिए। मुकेश ने इस मामले में तुनिशा के माता पिता पर भी सवाल उठाए। साथ ही उन्होंने तुनिशा के आत्महत्या के कदम को बचकानी हरकत बताया। हालांकि इसे लव जिहाद का मामला मानने से इनकार कर दिया। मुकेश ने कहा, यह जरूरी नहीं कि हर खान इस तरीके के काम करता हो, यह सिर्फ इस उम्र के पड़ाव पर बचकानी घटनाओं की वजह से हो रहा है। तुनिशा चली गई है और अब उंगली उनके बॉयफ्रेंड पर उठ रही है, लेकिन उसकी जड़ के पीछे जो है उस पर कोई बात नहीं करता है। मुकेश ने आगे कहा, सभी तुनिशा को लेकर हैरान है। सबसे बड़े कसूरवार लड़कियों के माता पिता होते हैं। लड़के खुद को संभाल लेते हैं, लड़कियां भावुक और संवेदनशील होती है। जब वह धागा टूटता है तो लड़कियां अपनी ज़िंदगी खत्म कर लेती है। जो लड़कियां बॉयफ्रेंड को अपना खुदा और अपना सब कुछ मानती है, जब उसे पता चले कि सामने वाला उसे धोखा दे रहा है तो उनके दिल पर क्या गुजरती होगी। तुनिशा का दिल टूटा और उन्होंने घातक फैसला लिया। माता पिता बच्चों को अकेला ना छोड़े, वरना हर बच्चे का हाल ऐसा होगा। Mukesh Khanna का कहना है कि आत्महत्या 1 से 2 मिनट का अवसाद होता है। उस समय अगर कोई दोस्त या माता पिता वहां मौजूद होता तो शायद तुनिशा नहीं मरती है। हर माता पिता को अपनी लड़कियों को माया नगरी में अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, उन्हें अपने बच्चों से मिलना चाहिए और उनका हालचाल पूछना चाहिए। मुकेश ने टीवी इंडस्ट्री को भी सीरियल्स में आत्महत्या को बढ़ा चढ़ाकर ना दिखाने की बात कही। इसी तरह के bollywood news देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।